जय श्री कृष्ण। स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel पर। आज मैं आपको कार्तिक मास के सोलहवें दिन की यानी गोवर्धन पूजन विधि और गोवर्धन पूजा का महत्व है इस कथा सुना रहा हूँ। कथा को पूरा सुने। पृथु राजा बोले कि हे नारद जी, गोवर्धन पूजा का और अन्नकूट का महत्व कहूँ, किस तिथि में करें? नारद जी बोले, कार्तिक मास शुक्ल पक्ष में वैश्वानर अग्नि तिथि प्रतिपदा को गोवर्धन की पूजा और अन्नकूट गोकुल में करें। दूसरे स्थान में बहुत गौ में लेकर पर्वत का आकार बनावे, यानी कार्तिक प्रतिपदा वाले दिन अमावस्या से दूसरे दिन गोवर्धन की पूजा की जाती है। यहाँ गोवर्धन के आकार बनाया जाता है। पृथ्वी को गौ में से लीप वेद विधि से पूजन करें। पर्वताकार गोवर्धन में ध्वजा स्थापित करें, यानी पर्वताकार गोवर्धन की स्थापना करें और उसमें ध्वजा लगावे और कहे, हे गोवर्धन मेरी पूजा ग्रहण करो। इस प्रकार से बोलना चाहिए, फिर पूजन करें। श्री कृष्ण जी के प्रिय अर्थ आदि मध्य अंत में गोवर्धन को नमस्कार करें, आह्वान करें। आसन, पाद, अर्ध आचमन, स्नान, वस्त्र, यज्ञोपवीत, चंदन, पुष्प, धूप, दीप, नैवेद्य, प्रदक्षिणा, नमस्कार, विसर्जन, ऐसे सोलह उपचारों से गोवर्धन की पूजा करें। खांड, दूध, बहुत तरह के पकवान, अनेक तरह के फल, नैवेद्य गोवर्धन को भोग के रूप में चढ़ाना चाहिए। गोवर्धन की पूजा आदि में उनका स्तवन करें, यानी उनकी आराधना करें। गणपति का प्रथम पूजन करें, शांति कर्म करें। पूर्व कहे विधान से गोवर्धन का पूजन करना चाहिए। फिर अन्नकूट करके प्रणाम करें। ब्राह्मण तथा वैष्णव को भोजन करावे। बंधुओं के साथ फिर आप भी भोजन करें। जो गौ गाय माता के पूजा करता है, यज्ञ करता है, घी की आहुति देता है, वह सारे पापों को नष्ट कर लेता है। गांव में हरिद्रा में गांव के सींग रंगे जाते हैं, पुष्पमाला पहनाई जाती है और गोवर्धन वाले दिन गौ माता की विधि विधान से पूजा की जाती है। वृषभ रूप धर्म हमको शांति देवे। बैल के सींग रंगकर पुष्पमाला पहनाई जाती है। कृष्ण, गोवर्धन, गौ, बैल, भैंस, इनका पूजन वाजपेयी यज्ञ के बराबर पुण्य देने वाला है। यानी गोवर्धन वाले दिन भगवान गोवर्धन की, गाय की, बैल की, इन सब की पूजा की जाती है। दिन के तीसरे भाग में पूजा करें। वृक्ष में कुशकाश को नमस्कार करें। हे मार्गपाली, तुम्हें नमस्कार है। देश के जय के वास्ते उसी जगह नीराजन विधि करें। गौ तथा दूसरे जन मार्ग पालका के नीचे जावें। कुशकाश का रस्सा बनावे, उसको राजा के लड़के तथा दूसरे लोग बल से खींचें। जो जीते उनकी साल भर जीत होती है। शाम को बलिदान को वस्त्र में बना करके पूजना चाहिए। दो भुजा के बलि बनावे। गृहस्थ प्रशंसा से माता पिता भाई समेत पूजन करें। चंदन धूप दीप इत्यादि से पूजन करें। बलि के नाम से दान दें। सब कुछ इस प्रकार से करना चाहिए। हे राजेंद्र, उस दिन चंद्रमा, चंदन, पुष्प, धूप, वस्त्र, भोजन इत्यादि से भगवान का पूजन करना चाहिए। जो इस विधान से पूजन करते हैं उनको श्री कृष्ण भगवान की भक्ति प्राप्त होती है। पृथु राजा बोले कि हे नारद जी, बलि के दिन दामाद की पूजा क्यों की जाती है? पूर्व किसने की और कब से यह पूजन चालू हुआ? नारद जी बोले, पूर्व काल में सतयुग में समुद्र मंथन करने से लक्ष्मी जी उत्पन्न हुई, विष्णु जी को विवाही गई। अनंत लक्ष्मण लक्ष्मी कन्या जब समुद्र जी से जी ने विष्णु जी को दी, तब कन्या के स्नेह से आनंद समुद्र ने भक्ति से परम आनंद से विष्णु जी की स्तुति की। यानी जब भगवान विष्णु से समुद्र ने अपनी बेटी लक्ष्मी जी की शादी की तो समुद्र बड़े प्रसन्न हुए और उन्होंने भक्ति भाव से भगवान विष्णु की स्तुति की। इसके ऊपर प्रसन्न होकर समुद्र बोले कि वरदान मांगो जो तुम्हारे मन में हो। ऐसे वचन सुन समुद्र बोला कि हे प्रभु, जो प्रसन्न हो तो मेरे में लक्ष्मी के साथ नित्य ही बसो। यानी इस प्रकार से जब समुद्र ने स्तुति की तो भगवान प्रसन्न हो गए और भगवान ने समुद्र से कहा कि हे समुद्र, तुम वरदान मांगो। समुद्र ने कहा कि प्रभु, जब आप मुझसे प्रसन्न हैं तो मुझे ये वरदान दीजिए कि आप लक्ष्मी जी सहित मेरे यहाँ निवास करें। भगवान समुद्र से बोले, तुम्हारे घर में नित्य ही बसेंगे। वर्ष में कार्तिक शुक्ल प्रतिपदा को तुम हमारा पूजन करना। कार्तिक शुक्ल प्रतिपदा को दामाद का पूजन जो कोई करता है वह सब पापों से छूट जाता है। जिसने अश्वमेघ यज्ञ करके हमारा पूजन किया, जिससे ग्राम युक्त पृथ्वी दान की गई और विधि से कोटि गोदान का फल प्राप्त होता है। इस दिन गौ माता की पूजा करनी चाहिए। गौ माता को अन्न खिलाना चाहिए। गौ माता की विधि विधान से पूजा करनी चाहिए। पूजन करने से सभी प्रकार की मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। पुत्र, धन, सुख, समृद्धि गौ माता हर चीज प्रदान करती है।
इस दिन अपने हाथ से पकवान बनावे और पकवान बना करके गौ माता को खिलाना चाहिए। भगवान की जब आप पूजा कर लें उसके बाद में सभी को प्रसाद वितरित करना चाहिए। इस प्रकार से जो पूजन करता है उसकी सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। हम ब्रह्मा, रुद्र, इंद्र आदि देव सब कार्तिक शुक्ल प्रतिपदा को दामाद की देह में रहते हैं। इस कारण दामाद का पूजन सब पूजनों के फल को देने वाला है। इसलिए सभी को गोवर्धन वाले दिन दामाद की पूजा करनी चाहिए। जो इस प्रकार से पूजन करते हैं, गौ की पूजा करते हैं, उनकी सारी मनोकामनाएं भगवान विष्णु पूरी करते हैं। इस दिन ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करना चाहिए। गोवर्धन की पूजा करनी चाहिए, दूध अर्पण करना चाहिए, सात परिक्रमा गोवर्धन की करनी चाहिए। जो लोग सात परिक्रमा गोवर्धन की करता है उसके सभी पाप नष्ट हो जाते हैं। गोवर्धन की पूजा का बड़ा महत्व है। हे राजन, जो गोवर्धन की पूजा बना करते हैं, गोवर्धन अपने हाथ से बनाते हैं और उनको पूजते हैं, उनको भगवान कृष्ण की भक्ति प्राप्त होती है। इस प्रकार से गोवर्धन वाले दिन भगवान की पूजा करनी चाहिए। बोल वैशाख महत्तम की जय, बोल राधा कृष्ण भगवान की जय। इस प्रकार से जो लोग भगवान की कार्तिक मास के पूरे महीने में पूजा करते हैं उनकी।